Hello everyone, I hope आप सब अपनी अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैंने कुछ नया करने की थोड़ी सी कोशिश की है एंड I hope कि आपको आप भी कहीं ना कहीं मेरी उस बात से सहमत होंगे। अक्सर मैंने देखा है कि जब भी जितने भी म्यूज़िक के जो बच्चे होते हैं या म्यूज़िक के जितने भी लर्नर्स होते हैं वो Indian classical music के थियोरेटिकल एस्पेक्ट को बहुत डिटेली समझ डिटेल्स में समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शायद हम उन लोगों के बारे में नहीं जानते हैं या नहीं जान पाते हैं जिन्होंने हमें इतना सुंदर और इतना you know इतना डीप Indian classical music दिया है। सो, आज मैं uh, इस बारे में बात करना चाहती हूँ कि in my experience also I have seen कि बहुत सारे बच्चे हैं जिनको म्यूजिशियंस के बारे में, specially the Indian classical musicians के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता होता। अगर आप जनरली किसी से बात करें और आप पूछें कि do you know any Indian classical musicians name, so they just talk about the like Arijit Singh or Lata Mangeshkar ji or you know so on. So uh, I felt it कि हम बहुत सारा थियोरेटिकल नॉलेज देते हैं अपने ऑडियंस को, अपने बच्चों को, पर उसके साथ साथ उन आर्टिस्टों के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है जिन्होंने बहुत शिद्दत के साथ और अपना इतना इम्पोर्टेंट समय, अपना इतना इम्पोर्टेंट ज्ञान हम सब तक पहुंचाया। तो आ, आज से मैं एक आर्टिस्ट के आर्टिस्टों के लिए एक सीरीज़ स्टार्ट करने जा रही हूँ और जिसमें मैं कुछ आर्टिस्टों की लाइफ के बारे में, उन्होंने कैसे Indian classical music को सीखना शुरू किया, उनके इंस्पिरेशंस आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगी। I hope आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि ये जानना कितना ज़रूरी है। तो आज जिस आर्टिस्ट के बारे में, जिस म्यूजिशियन के बारे में, जिस लेजेंड्स के बारे में आपसे मैं बात करूंगी, उनका नाम है Pandit Jasraj. Pandit Jasraj जो कि recently on seventeenth August he passed away, अब वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन उन्होंने हमारे Indian classical music को इतना कुछ और इतना इतना डीप इंटरेस्ट और इतने नए नए राग दिए हैं जिनके बारे में हमें ज़रूर जानना चाहिए। सो, जो पंडित जसराज जी हैं, पंडित जसराज जी का जन्म नाइनटीन थर्टी में हुआ था और उन्होंने अपने गायन को, उन्होंने अपने गायन की शिक्षा को अपने फादर से लेना शुरू किया था। और जब वो तीन या चार साल के थे तो उनके फादर उनको छोड़ के चले गए थे। उसके बाद उनके जो बड़े भैया हैं उनसे उन्होंने अपने म्यूज़िक की शिक्षा को जारी रखा।
जब उन्होंने उनसे म्यूज़िक सीखा तो उन्होंने तबले आ, की शिक्षा उनसे ली। उन्होंने गायन उस समय तक भी स्टार्ट नहीं किया था, थोड़ा बहुत वो अपने पिताजी के साथ गाते थे। अब देखिए, बचपन में उन्होंने तबले से अपनी म्यूज़िक की शिक्षा को शुरू किया, बट एट the end उन्होंने अपनी ज़िंदगी के पूरे अस्सी साल जो हैं वो वोकल को दिए, यानी गायन को दिए। तो किस तरीके से उनका जो गायन में इंटरेस्ट है वो डेवलप हुआ। आ, कहा जाता है कि जब वो स्कूल जा रहे थे, जब जो भी रास्ते में एक, जब जहाँ से वो स्कूल जाते थे वहाँ पर रास्ते में एक रेस्टोरेंट पड़ता था और उस रेस्टोरेंट में बेगम अख्तर का एक बहुत फेमस गाना प्ले होता था और उस गाने को सुनकर कहीं ना कहीं उनके अंदर एक, उनको अंदर से कुछ लगा कि ये है संगीत। उनको अंदर से वो गाना बहुत छुआ और फिर सडनली उन्होंने स्कूल जाना कर दिया बंद और वो घर से निकलते थे और वहाँ रेस्टोरेंट में बैठते थे और बेगम अख्तर के उस गाने को बार बार सुनते रहते थे। उसके बाद उन्होंने अपने, उसके साथ साथ वो अपना तबला, क्योंकि उनके भैया उनको तबला सिखाते थे, तो उसकी शिक्षा उन्होंने कंटिन्यू रखी। कुछ टाइम बाद आ, एक बार वो अपने रेडियो में, रेडियो के प्रसारण में परफॉर्मेंस के लिए गए अपने भैया के साथ और वहाँ पर एक ऐसी बात हुई, एक ऐसी ऐसा एक्सपीरियंस उनको मिला कि जिसने उनको बिल्कुल अंदर तक हर्ट किया और उसके बाद उन्होंने ये बात ठान ली कि मैं अब गायन की शिक्षा को बहुत अच्छे से लूँगा और बहुत अच्छे से इसके साथ काम करूँगा। तो वो घटना ये थी कि जब वो वहाँ पे म्यूजिशियन के साथ तबला बजा रहे थे, तबला बजाने के लिए संगत के लिए गए थे, तो जो म्यूजिशियन थे जिन्होंने राग भीम पलासी गाया, तो उन्होंने राग भीम पलासी के आ, कुछ सुरों के साथ उन्होंने उनको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं की। बट जैसे हमें मालूम है कि जितने भी इंडियन क्लासिकल राग हैं, हम बहुत कम उनके साथ, लाइक उनका जो एक प्रॉपर चलन होता है हम उसको फॉलो करते हैं, राइट। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने थोड़ा सा धैवत पे थोड़ा सा उन्होंने ठहराव दिखा दिया और थोड़ा सा राग के कुछ स्वरों के साथ इधर उधर जाकर वापस भीमपलासी में आ गए, जो कि सुनने में बहुत सुंदर लग रहा था और ऑडियंस को भी बहुत पसंद आया था। लेकिन जो दूसरे म्यूजिशियंस थे उन्होंने इस बात पे ये जताया कि ये बहुत मुश्किल है, लाइक कि मतलब कैसे आप किसी राग के साथ ऐसा छेड़खानी कर सकते हैं। लेकिन तभी उस बीच Pandit Jasraj जी ने अपने भावों को रखा। उन्होंने कहा कि अगर आपने या किसी भी म्यूजिशियन ने किसी राग को अपने तरीके से गाने की भी कोशिश की और वो सुनने में बहुत सुंदर लगा, तो हम क्यों नहीं उस चीज़ को एक्सेप्ट कर पाते हैं। और आपको ये जानकर बहुत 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 आश्चर्य होगा कि इसके बदले में उनको क्या सुनने को मिला। उनको सुनने में ये मिला कि तुम तो चमड़ा बजाते हो, तुम्हें क्या पता कि सुरों का क्या अर्थ होता है। और वो बात थी जो Pandit Jasraj जी के दिल को अंदर तक छू गई और उसके बाद उन्होंने अपने रिग्रेसली उन्होंने अपने गायन के साथ बहुत काम किया और हमें बहुत सुंदर सुंदर कॉम्पोजिशंस, बहुत सुंदर सुंदर बंदिशें हम तक पहुंचाई।
एक और बहुत अच्छी बात मैं उनके बारे में बताना चाहूँगी कि वो वो भक्ति रस के बहुत धनी थे। आप देखेंगे श्री कृष्ण जी को वो बहुत मानते थे, बहुत, मतलब उनको लगता था कि वो जब भी स्टेज पे अपनी परफॉर्मेंस के लिए बैठते थे तो उन्हें साक्षात श्री कृष्ण जी के, उनको लगता था कि ऑडियंस में वो वहाँ पर विराजित हैं और वो उनकी परफॉर्मेंस को सुन रहे हैं। उनके बहुत से राग हैं जो उनके प्रिय थे, राइट। और आप अगर उनके काफ़ी परफॉर्मेंसेस को देखेंगे तो मोस्टली काफ़ी रागों को उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस तक परफॉर्मेंस के थ्रू हम तक पहुंचाया है। I am not sure, but मुझे लगता है कि आप में से बहुत कम लोगों को ये भी बात पता होगी कि जो पंडित जसराज जी के भैया हैं, जो भाई साहब हैं, उनके जो बेटे हैं जतिन पंडित एंड ललित पंडित जी, जो कि म्यूज़िक डायरेक्टर्स हैं बॉलीवुड में, तो वो उनके बेटे हैं। तो यानी जो पंडित जसराज जी के भाई हैं उनके बेटे जतिन ललित जी हैं, राइट। एंड इसीलिए उनके आगे पंडित भी लगता है। तो क्यों मैं ये सब चीज़ कर रही हूँ, क्यों मैं ये आपके साथ आर्टिस्टों के बारे में शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि सिर्फ थियोरेटिकल नॉलेज को जान लेने से हम उस संगीत को या हम उस शिक्षा को उतना स्ट्रांगली नहीं ले पाएंगे जितना स्ट्रांगली हमें लेना चाहिए। मोटिवेशंस के लिए आपको उन लोगों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है जिन्होंने हमें इतना सुंदर और इतना प्यारा संगीत दिया है। Uh, अब वो हमारे बीच नहीं है, बट मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ आप उनकी परफॉर्मेंस को देखिए, उनके गायन को सुनिए और आपको समझ में आएगा कि Indian classical music का क्या क्या है क्या। It's not just about raag, it's not just about Dhrupad, Dhamar, taal है, ये उससे बहुत ज़्यादा है। तो अपनी आने वाली कुछ वीडियोस में मैं अपने आपके साथ आर्टिस्टों की लाइफ के बारे में बात करना चाहूँगी एंड I hope कि आपको मेरा ये थॉट समझ में और पसंद आएगा। Please please share your comments on this कि आपको क्या लगता है कि क्या हमें आर्टिस्टों के बारे में जानना चाहिए या नहीं। So I hope you will like this my video. Don't forget to share your comments and like the video. Thank you so much.